बोलो मत यार। गुड इवनिंग दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और आप देख रहे हैं माइंडेड STUDY22। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारी एक इंटरव्यू की एक सीरीज चल रही है जिसमें हम स्टूडेंट्स का एनालिसिस करते हैं, जिससे हमको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो उसी सीरीज में आज हम स्वागत करने वाले हैं साबिर खान का। तो हम जानेंगे साबिर खान से कि किस तरीके से वो अपनी प्रिपरेशन करता है, क्या उसका स्ट्रगल रहा है, ठीक है, स्मार्ट स्टडी वो कैसे करता है। स्मार्ट स्टडी की बात जब हम करते हैं तो साबिर खान से हमको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि वो हमारे एरिया के यानी पुन्हाना ब्लॉक का 10वीं और 12वीं का टॉपर रहा है। इतने अच्छे मार्क्स वो कैसे लेकर आ जाता है, क्या उसकी जो, अ, पढ़ने का जो तरीका, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है साबिर भाई आपका हमारे चैनल माइंडेड STUDY22 में। तो मेरा आपसे क्वेश्चन है कि आप जो अपनी स्टडी करते हैं उसका जो सिस्टम है वो क्या है, आप यानी कि कैसे स्टडी करते हो अपनी?
जी बहुत बहुत धन्यवाद। जी स्टडी का तो कुछ नहीं है कि सबके पास ही वही स्टैंडर्ड बुक्स होती हैं और मेरा ये है कि फ़िलहाल मैं सीईटी के लिए प्रिपरेशन कर रहा हूँ हरियाणा का। तो ये है कि मैं
थोड़ा आप अपनी चेयर इस तरफ कर लीजिए ताकि कैमरा से संपर्क हो सके, उस तरफ देखिए।
जी तो फ़िलहाल मैं हरियाणा सीईटी के लिए प्रिपरेशन कर रहा हूँ। तो वो ये कि सबके पास स्टैंडर्ड बुक्स तो होती हैं, तो मैं फ़िलहाल हरियाणा मतलब नॉर्मल जीएस के लिए एनसीईआरटीज़ पढ़ रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
एनसीईआरटीज़ भी मेनली इलेवेंथ और 12th की, क्योंकि लगभग 10th तक की तो नॉर्मल एनसीईआरटीज़ होती हैं, तो उतने बेसिक मतलब मेरा है पहले से ही। तो इस वजह से मैं जीएस के लिए हरियाणा सी एनसीईआरटीज़ पढ़ रहा हूँ। और उसके बाद हरियाणा जी जीके के लिए हरियाणा जीएस, क्योंकि वो सीईटी में एक पर्टिकुलर रोल है उसका, लगभग पैंतीस मार्क्स का वो आएगा हरियाणा जीएस। तो उसके लिए मैं एक ज्ञान दर्शन की बुक है और एक अरिहंत की बुक आती है हरियाणा जीएस के लिए, तो वो पढ़ रहा हूँ। और रही बात मैथ और रीजनिंग की, तो वो मतलब मेरे पास इलेवेंथ और 12th में साइंस मीडियम था, तो इस वजह से मैथमेटिक्स ही था मेरे पास, तो मैथ्स में मुझे इतनी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं फिर भी उसके लिए राकेश यादव सर की बुक्स है तो वो कवर कर रहा हूँ, तो इसी यही प्रिपरेशन चल रही है अभी मेरी।
अच्छा, आपसे मेरा अगला क्वेश्चन ये है कि जब हम बात करते हैं स्मार्ट स्टडी की, तो प्रैक्टिस का जो नाम है, रिवीजन का जो नाम है, वो अपना आप में बहुत अहम योगदान देता है। तो जब आप अपनी स्टडी करते हो, मान लो आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो, या आप उसका जो, या तो आप रिवीजन एक दो घंटे बाद करते होगे, आप मान लो आपने मॉर्निंग में पढ़ा तो नाइट में सोते टाइम उसका रिवीजन करते होगे, या फिर आप ऐसा करते होगे कि आप हफ्ते में एक बार रिवीजन करते होगे, कि रिवीजन का जो सिस्टम आपका वो क्या है प्रैक्टिस का?
जी जी फ़िलहाल मेरा ये है कि मैं क्योंकि एनसीईआरटीज़ पढ़ रहा हूँ तो उसका ये है कि वो चीज़ें याद होनी चाहिए, माइंड में रहनी चाहिए। तो उसके लिए मैं ये है कि जो चीज़ एक बार दिन में पढ़ रहा हूँ पूरा जीएस का, तो वो मैं रात में एक घंटे सोने से एक एक डेढ़ घंटे पहले वो चीज़ें रिवाइज़ करता हूँ।
पर्टिकुलरली मतलब सोने से पहले एक एक डेढ़ घंटा उसी के लिए होता है और उसके बाद पूरे वीक में एक दिन उसका होता है जो पिछले पाँच छः दिन में मैंने पढ़ा है उसको रिवाइज़ किया जाए। क्योंकि मेन मतलब किसी भी कंपटीशन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है कि आपको चीज़ें याद हों और आप उन चीज़ों को यूज़ कर पाएँ, तो इसलिए मैं रिवीजन पर ज़्यादा फोकस करता हूँ।
हाँ तो कहने का मतलब ये है रिवीजन का होना अपने आप में बहुत ज़रूरी है। हर स्टूडेंट को अपना रिवीजन करना चाहिए, चाहे वो नाइट में एक घंटा सोते, सोने से पहले करे या फिर वो वीकली में एक दिन अपना सेट कर ले। तो साबिर भाई, आपका डेली रूटीन क्या होता था कि जब आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे थे, जैसे हरियाणा हरियाणा पुलिस का आपने एग्ज़ाम दिया था तो उसकी जब प्रिपरेशन की थी, आपका डेली रूटीन क्या था?
डी डेली रूटीन ये है कि अभी फ़िलहाल मेरी ग्रेजुएशन चल रही है, तो ये है कि पहले तो स्टार्टिंग में तो मतलब इतना टाइम नहीं मिल पाता था, लेकिन फ़िलहाल ये है कि अब ग्रेजुएशन लगभग फ़ाइनल होने वाली है तो अब टाइम मिल रहा है। तो मैं सुबह लगभग साढ़े छः सात बजे उठ जाता हूँ, तो उसके बाद मैं यही कि अपना पहले फ्रेश व्रेश होने के बाद आठ बजे से स्टडी के लिए बैठता हूँ। तो आठ बजे के बाद में फिर ये है कि अपने हर सब्जेक्ट्स को टाइम देना है, पर्टिकुलरली दो घंटे तीन घंटे जितनी आपकी कैपेसिटी है उसका अकॉर्डिंग, और जो मतलब वेटेज है उसका अकॉर्डिंग। तो मैं मेन फोकस अपना जीएस और हरियाणा जीके पर ही रखता हूँ, क्योंकि उसका एक मेन वेटेज है, लगभग फिफ्टी परसेंट उसी में से आएगा। तो उसके बाद मैथ और रीजनिंग है तो उनके लिए भी पर्टिकुलर टाइम निकाला जाता है।
अच्छा, बहुत अच्छा। जो आपकी बातों से मुझे लग रहा है आपका जो पढ़ने का सिस्टम है वो बहुत ही अच्छा है। और जो मैं अब तक यहाँ पे जो देख पा रहा हूँ उससे ये पता चल रहा है कि स्मार्ट स्टडी के लिए इस तरीके की जो गुण हैं वो एक हर स्टूडेंट में होना चाहिए, ताकि वो भी अपनी जो स्मार्ट जो स्टडी जो है वो स्मार्ट तरीके से कर सके। मेरा अगला क्वेश्चन आपसे ये है कि जब एक स्टूडेंट होता है तो सबसे पहला क्वेश्चन, या किसी जब एक स्टूडेंट खुद को किसी भी एग्ज़ाम के लिए तैयार करता है तो सबसे पहले प्रॉब्लम ये आती है कि वो क्या पढ़े और क्या छोड़े, कौन सी बुक पढ़े या कौन सी नहीं पढ़े। तो ये आपने कैसे डिसाइड किया?
जी देखो, ये मतलब ये चीज़ डिसाइड करने के लिए कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, सबसे पहली चीज़ है कि सिलेबस। हम जिस भी एग्ज़ाम में बैठना चाह रहे हैं या मतलब जिस भी एग्ज़ाम प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो सबसे पहले उसका सिलेबस हमें पता होना चाहिए कि सिलेबस में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या चीज़ें आएंगी। और सिलेबस के बाद में ये पता होना चाहिए कि उसकी वेटेज क्या है, मतलब कितना क्या चीज़ कितने नंबर की आएगी, कितने मार्क्स की आएगी। तो उसके लिए ये है कि सबसे पहले आपको सिलेबस जानना है। तो मैंने हरियाणा सीईटी के लिए पर्टिकुलरली अभी सिलेबस दिया नहीं है, क्योंकि उसका नोटिफिकेशन ऑफिशियली नहीं आया है। लेकिन फिर भी जो एजुकेशन फील्ड से जुड़े हुए एक्सपर्ट्स और टीचर्स हैं, तो उन्होंने जिस तरह से बताया है, तो नॉर्मल जीएस और हरियाणा जीके को उसमें वेटेज रहने वाला है अच्छा खासा।
तो कहने का मतलब ये है, जो साबिर भाई जो हैं, साबिर भाई ने ये डिसाइड करने के लिए बहुत सारे एक्सपर्ट्स जो टीचर्स हैं उनको सुना है, तभी जाके साबिर खान जो है ये डिसीजन ले पाया है कि उसे क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है। तो इसीलिए आपके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होता है ये सारा डिसीजन लेने के लिए आपको भी बहुत सारे टीचर्स को सुनना चाहिए और अपना जो एक सिस्टम जो है वो उस तरीके से अपनी जो बुक्स हैं, आपका जो सिलेबस है उसी के क्राइटेरिया में रहकर अपना आप सिलेक्टेड बुक रखें और जो जिसकी ज़्यादातर उम्मीदें होती हैं वो सारी चीज़ें ही पढ़ें, बाकी का जो एक्स्ट्रा ज्ञान जो है वो शायद आप रहने दें, क्योंकि पहली जो ज़रूरत होती है वो हमारे एरिया के जो हम अपनी जब वो देखते हैं कंडीशंस तो यही हो जाती है कि नौकरी जो है वो जल्द से जल्द हम ले लें। तो उसी तरीके से जल्द से जल्द हमें नौकरी लेने के लिए अपने जो सिस्टमेटिक ढंग से जो है प्रिपरेशन करनी चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है। तो साबिर भाई आपसे बात करके हमें बहुत अच्छा लगा। दो तीन क्वेश्चन मैं आपसे करना चाहूँगा कि आप फ़िलहाल जो है हरियाणा सीईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपने हमें बताया है कि मैं प्रैक्टिस भी करता हूँ, रिवीजन भी, ये सारी चीज़ें आपने हमको बता दिया है। बुक लिस्ट आप हमें थोड़ा बुक लिस्ट के बारे में आप बताइए कि आपकी बुक लिस्ट क्या थी, एन आपने नॉर्मली ये सब बता दी थी। आप नॉर्मल जो कि मैथमेटिक्स की एक स्पेशल बुक बताए जो कि आपके बहुत अच्छी आपको लगती है।
जी, मैथमेटिक्स के लिए तो यही है कि एक राकेश यादव सर हैं जो कि मेनली एसएससी की प्रिपरेशन कराते हैं, तो उनका लेवल ये है कि सीईटी के मुकाबले काफ़ी हाई है। तो जो स्टूडेंट मतलब मैथमेटिक्स पर अपनी कमांड बनाना चाहता है तो राकेश यादव सर के लेक्चर्स भी, कोर्स भी वो अवेलेबल है और उनकी बुक्स भी है।
अच्छा अच्छा।
अर्थमेटिक की अलग है, एडवांस की अलग है। तो एडवांस के लिए आप, और मेरे हिसाब से तो मैंने एडवांस के लिए अभिनय शर्मा की बुक ली हुई है, वो भी एसएससी फील्ड से रिलेटेड है। और अर्थमेटिक के लिए मैंने राकेश यादव सर की बुक ली हुई है। मैथमेटिक्स का तो ये है। और हरियाणा जीके के लिए मैंने एक ज्ञान दर्शन की बुक आती है, वो है मेरे पास, एक अरिहंत की बुक है हरियाणा जीएस की। और नॉर्मल इंडिया जीएस के लिए मेरे पास एन सी आर टीज़ हैं, और एन सी आर टीज़ के अलावा मैंने लूसेंट ली हुई है क्योंकि उसको काफ़ी रिकमेंड किया जाता है और वो मतलब जीएस के लिए काफ़ी अच्छी बुक है, मैंने खुद ने भी पढ़ी है। तो ये मेरे पास उस जीएस के लिए है। बाकी रीजनिंग के लिए मैं इतना फ़िलहाल सीईटी के लिए तो इतना नहीं कर रहा हूँ कि फिर यह है कि एसएससी वगैरह के लिए आपको अच्छी खास रीजनिंग पढ़नी होती है। तो अगर कोई रीजनिंग करना चाह रहा है तो रीजनिंग के लिए भी राकेश यादव सर की बुक आती है, और नहीं तो आर एस अग्रवाल सर हैं, उनकी बुक भी आती है, तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं।
अच्छा जी, अब तक जो हमने आपसे जाना है वो एजुकेशन से रिलेटेड जाना है। अब मेरा अगला क्वेश्चन जो है आपसे वो ये है कि देखिए वो बहुत बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो समस्या जो है, उनकी जो प्रॉब्लम है कि वो अपना मन नहीं लगा पाते हैं पढ़ाई में, ठीक है, मतलब माइंड डाइवर्ट हो जाता है, मन लगा पाते हैं या डीमोटिवेट रहते हैं। तो मतलब आपका भी ऐसा नहीं है कि आप हर रोज़ हर रोज़ चौबीस आवर्स मोटिवेटेड रहते होंगे, तो आप भी कभी कभी डीमोटिवेटेड होते होंगे। तो आप हमें बताएँ कि जब आपको मतलब थोड़ा वैसा लगता है, वैसा फील करते हो आप कि ये नहीं हो सकता ऐसा, मतलब लगभग सारे स्टूडेंट ही फील करते हैं, तो तब आप क्या करते हो, मोटिवेशन कैसे बनाते हो?
जी जी। देखो, एक चीज़ ये है कि मतलब मोटिवेशन फैक्टर के लिए कि हमारा जो यह है मेवात और स्पेशली पुन्हाना एरिया है, तो इसमें यह है कि एक नेगेटिव एलिमेंट्स या यहाँ पर मतलब इतनी एजुकेशन को लेकर अवेयरनेस नहीं है। और स्पेशली ये है कि आप अगर घर में पढ़ना चाह रहे हो तो आपको वो एटमॉस्फेयर और एनवायरनमेंट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि यहाँ में जो फैमिलीज़ होती हैं वो बहुत पूरी जॉइंट फैमिलीज़ होती हैं और एक ही फैमिली में लगभग नौ दस मेंबर्स होते हैं। तो आपको मतलब अगर पढ़ना भी चाह रहे हो तो आप डिस्टर्बेंस होती है काफ़ी।
तो उसके लिए ये है कि आप पहले तो एक मतलब ऐसा एटमॉस्फेयर चूज़ करें जिसमें आपको मतलब थोड़ा अच्छा एनवायरनमेंट मिले और थोड़ा पीसफुल एनवायरनमेंट रहे। तो उसके लिए आप यही है कि आप लाइब्रेरीज ज्वाइन कर सकते हो। अब जैसा कि हमारे पुन्हाना में खुली हुई है, अभी स्टार्ट हुई है, तो ये एक मतलब बहुत पॉजिटिव एक स्टेप है हमारे मेवात क्षेत्र के लिए। दूसरा मोटिवेशन का ये है कि अगर आप थोड़ा बहुत डीमोटिवेट फील कर रहे हो तो आप सबसे बड़ा फैक्टर तो आपका अपनी फैमिली है आपके पास मोटिवेटेड होने के लिए, कि आपके फैमिलीज़, आपके फादर मतलब अनएजुकेटेड होते हुए भी और मतलब एक पुअर बैकग्राउंड से होते हुए भी आपके ऊपर पैसे लगा रहे हैं और आपसे उम्मीदें हैं उन्हें, तो एक तो सबसे बड़ा मोटिवेशन फैक्टर यही है। दूसरा ये कि अगर फिर भी आप मोटिवेशन के लिए कुछ अगर आप बीच में मतलब 24 घंटे तो कोई भी मोटिवेट नहीं रह सकता, और स्पेशली चलो एक दिन मोटिवेट रह ले तो स्पेशली मंथली ये है कि आपको 30 दिन 35 दिन में एक टाइम ऐसा आता है कि आप डिमोटिवेटेड होने लगते हो। तो उसके लिए एक तो यही है कि आप सबसे पहले अपना गोल देखें कि आपने ये प्रिपरेशन में आए तो आप ये आपने स्टार्ट क्यों किया था ये। दूसरा, आपके पास अपनी फैमिली है और फिर भी अगर नहीं है तो आपके पास फ्रेंड्स होते हैं। तो मैं पर्टिकुलरली यही करता हूँ, जिस टाइम मतलब जो मुझे डिमोटिवेट फील होता है तो जो मेरे क्लोज फ्रेंड्स हैं उनसे मैं बातचीत कर लेता हूँ, तो काफ़ी मतलब हँसी मजाक हो, हो जाती है, तो एक अच्छा इन्वायरमेंट और अच्छा मतलब पीस ऑफ माइंड मिलता है, तो उसकी वजह से फिर से स्टडी में लग जाते हैं।
अच्छा, अब तक आपको हमसे बहुत कुछ जो है सीखने को मिला है हमको आपसे। अब मेरा आपसे लास्ट क्वेश्चन ये है कि हम जब अपने एरिया की बात करते हैं, जैसे कि आपने बताया है एजुकेशन को लेके जो है यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं या यहाँ के जो लोग जो हैं वो कम जागरूक हैं, तो यहाँ पे जो हमारा ये प्रोसेस जो है लाइब्रेरी का, इसके बारे में बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं उनकी थिंकिंग जो है गलत है, क्योंकि हम एक लाइब्रेरी कोऑर्डिनेटर हैं, उसके अकॉर्डिंग हमको पता चलता है।
जी जी।
तो आप एक बार थोड़ा लाइब्रेरी के बारे में और बताइए कि यहाँ पे आप कैसा फील कर रहे हो।
जी देखो, सबसे पहले तो यही है कि मेवात के बारे में मतलब जो भी नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई थी मतलब 2019-20 के आसपास, तो उसमें ये बताया गया था कि पूरे ऑल इंडिया में मेवात हमारा डिस्ट्रिक्ट है जो कि मतलब मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट है। तो इसका सबसे पहला रीज़न यही है कि यहाँ पे एजुकेशन की फैसिलिटीज़ नहीं है, एजुकेशन वाला एनवायरनमेंट नहीं है, और दूसरा ये कि यहाँ पे अवेयरनेस नहीं है एजुकेशन को लेकर। स्पेशली हमारे पेरेंट्स जो हम देखते हैं गाँव में, पेरेंट्स गर्ल्स को तो बिल्कुल ही नहीं पढ़ाते हैं यहाँ पर, मतलब ऑलमोस्ट मतलब एक दो होते हैं एक्सेप्शनल केस जो पढ़ा लेते हैं, बट मतलब गर्ल्स एजुकेशन पर इतना फोकस नहीं किया जाता है। दूसरा ये कि यहाँ पर वो फैसिलिटीज़ भी नहीं है अगर कोई पढ़ाना चाहे तो, जैसा कि अभी मेरे साथ हुआ था, मैंने 10th की यहीं से पुन्हाना के ब्लॉक से ही, उसके बाद में यहाँ कोई स्कूल नहीं मिल पाया मतलब उस लेवल का या मतलब जो साइंस मीडियम से पढ़ाई कर पाए। तो फिर इस वजह से मुझे ये रीज़न देखते हुए मुझे दूसरे जो हमारा हुडल ब्लॉक है उसमें जाना पड़ा, वहाँ पे स्कूल्स हैं अच्छे। तो एक रीज़न तो यही है। और फिर दूसरा ये कि आप लाइब्रेरी को लेकर पूछ रहे हो तो मुझे लगभग यहाँ पे एक डेढ़ महीना हुआ है अभी तो। तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पे बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है और अब पर्टिकुलरली हर बच्चे की अपनी सोच होती है कि वो लाइब्रेरी को लेकर क्या परसेप्शंस बनाता है। बट यहाँ पे काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट है तो ऐसा नहीं है कि काफ़ी अच्छी लाइब्रेरी है। अब उनकी थिंकिंग है, वो क्या सोच रहे हैं तो आपको ज़्यादा पता होगा। क्या कंप्लेंट्स आ रही हैं वो भी मैटर करती हैं, किस चीज़ को के रिगार्डिंग कंप्लेंट्स हैं।
तो आपसे बात करके हमको बहुत अच्छा लगा साबिर भाई, और हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमें दिया। तो आपसे हमको बहुत कुछ सीखने को मिला और मुझे उम्मीद है, मुझे आशा है कि जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देखेंगे उनको जो पढ़ने का जो सिस्टम है, पढ़ने की जो एक सही दिशा है, वो आपकी बातों से अगर कोई स्टूडेंट्स ध्यान से सुनकर लेना चाहे तो बहुत सारे फैक्ट्स ले सकता है। क्योंकि आपका जो, मैंने जो आपसे बातचीत की है उससे पता चलता है कि आपका जो तरीका रहा है वो बहुत अच्छा रहा है मुझे। और आप अगर हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और इसी तरीके से आप हमारे मेवात के रहने वाले हो तो मेवात के जितने भी पढ़े लिखे स्टूडेंट्स हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी पढ़े लिखे बंदे हैं, सारे हमारे साथ जुड़े ताकि हमारे पास मेवात का जो एजुकेशन के कम्प्लीटली जो डाटा है वो हमारे पास रह सके, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और एजुकेशन से रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन के लिए आप हमसे कांटेक्ट करें। किसी भी तरह की कोई समस्या है तो आप हमारे साथ शेयर करें और आप लाइब्रेरी भी ज्वाइन करें। अगर लाइब्रेरी भी ज्वाइन नहीं कर पा रहे हो तो आप फिर भी हम आपके साथ हैं, आप ज़रूर पढ़ाई से जुड़ें और पढ़ते रहें। अपनी फैमिली में भी, अपने माँ बाप को भी इन बातों से लिंक करें ताकि वो अपने मेवात को आने वाले फ्यूचर में बहुत ही शिक्षित और बहुत ही अच्छा बना सके। तो यही आप सबसे मेरी उम्मीद है कि आप सब लोग जो हमने बातचीत की है उससे बहुत आपको सीखने को मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, आपने लास्ट तक हमको देखा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपका फीडबैक हम हमको मिलना चाहिए कि आपको इस वीडियो से क्या मिला है।